जब भी कोई घटना घटित होती है या कोई भी अपराध कहीं पर होता है तो जब Police किसी को अरेस्ट यानी कि गिरफ्तार करती है, चाहे तो उसने कोई क्राइम किया हो या उसका झूठा नाम आ गया हो, जिस कारण उसके खिलाफ झूठी एफआईआर होने के कारण गिरफ्तार भी किया जाता है और उसके बाद 24 घंटे के अंदर अंदर जब मजिस्ट्रेट साहब के सामने पेश करते हैं उस व्यक्ति को, उस अपराधी को, तो हम मजिस्ट्रेट साहब तय करते हैं कि अब उसको जुडिशियल कस्टडी में भेजा जाए या फिर Police कस्टडी में। उसी के अंदर आता है Police Remand शब्द। Remand का मतलब क्या है? दोस्तों, हमारे हिंदुस्तान में आम लोग सोचते हैं कि Remand का मतलब होता है कि बहुत ज़्यादा मारपीट करना, पुलिस स्टेशन में टॉर्चर करना, ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं जो लोग अपने मन में सोचते हैं, लेकिन कानून में ऐसा नहीं है। Remand का असली मतलब क्या होता है और Remand कब लिया जाता है और Remand कितने समय का मिलता है, यही सब बातें आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को पूरा देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो को देखने से पहले आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और जो साइड में आपको बेल आइकॉन दिखाई दे रहा है उसको भी प्रेस कर दें ताकि आपको हमारी न्यू न्यू वीडियोज़ मिलती रहे। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि Remand शब्द होता क्या है, क्योंकि काफ़ी साथी Remand का मतलब यही समझते हैं कि Police कस्टडी में मारपीट करना, और अक्सर ऐसा होता भी है, लेकिन कानून की नज़र में Remand का मतलब होता है किसी व्यक्ति से पूछताछ करना। इसमें मारपीट करना बिल्कुल भी नहीं है और ना Police किसी व्यक्ति के साथ मारपीट कर सकती है, वो सिर्फ आपसे पूछताछ कर सकती है और यही Remand होता है। इस प्रकार से आप समझ गए होंगे कि Remand होता क्या है। जब भी आपके खिलाफ कोई शिकायत होती है तो बिना एफआईआर के आपको थाने में दो या तीन दिन बिठा लेती है और आपके साथ मारपीट की जाती है और कभी-कभी तो थर्ड डिग्री टॉर्चर भी किया जाता है। तो आपने इस बात का खास तौर से ध्यान रखना है कि जब भी आपके खिलाफ Police कोई शिकायत दर्ज कर कर आपको थाने लेकर जाती है तो आपको 24 घंटे के अंदर अंदर आपके इलाके के मजिस्ट्रेट साहब के सामने पेश करना होता है। अगर नहीं करती है तो आप या आपके परिवार वाले उन Police वालों के खिलाफ हाई कोर्ट में रिट फाइल कर सकते हैं, जिसमें आपको मजिस्ट्रेट साहब के सामने पेश करना ही पड़ेगा उन Police वालों को। अब अगर आपको Police कस्टडी में Police के द्वारा मारा पीटा जाता है तो ये तो आपको भी पता लग गया कि कानून की नज़र में ये बिल्कुल गलत है, तो आप इसकी शिकायत भी कर सकते हो। कब कर सकते हो तो मैं आपको बता दूं कि जब आपको मजिस्ट्रेट साहब के सामने पेश करते हैं तो आप उनको अपनी आप बीती बता सकते हो, जिससे उन Police वालों को ज़रूर दंडित किया जाएगा अगर उन्होंने आपके साथ मारपीट की है तो।